ओके अलो व्रेंड किसे हो आप सब में हुवी सी और आप देख रहें Bound to Invest YouTube चैनल इस वीडियो में हम बात करेंगे निप्टी का एक बड़ा स्टोक साड़े चार परसंट गीर चुका है तो उसको आप अपनी long term watch list में add करके रखो और जब भी मोका मिले तब आप इसमें buying बना सकते तो दोस्तो देखते कौन सा ये स्टोक है कहां आपको खरीदना चाहे तो बेटर आपको क्या है कि long term ने benefit मिले तो देख लेते कौन सा ये स्टोक है और अभी तक आपने अमारी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजे क्योंकि हम ऐसे वीडियो हर जर दिन लेते आते तो अगर आपको कुछ लर्निंग करने कुछ जानना है तो सिंपल सा तरीका आप अमारे साथ जुड़ जाईए तो पहले हम इस कंपनी के थोड़े fundamental देख लेते हैं तो आपको आइडिया आए कि ये कंपनी केस है तो जो ये कंपनी है वो excellent quality की है excellent quality by management risk growth and capital structure for long term investment अब हम इसकी sales के बारे में बात करें तो इसकी sales है average sales 5 year की जो है 34.76% की इसकी sales है बार में EBIT growth देख लेते हैं वो भी एक अच्छे 35.02% की EBIT growth है अब हम इस कंपनी के PE valuation वगेरा देख लेते हैं जो हाल फिलाल का इसका valuation है वो अभी very expensive valuation पे trade करा है लेकिन इसका मतलब यह नहीं होता कि यह expensive यह अपनी हिसाब से expensive बताता है और अभी market में आप जाओगे तो अच्छी कंपनी अच्छे valuation पे ही मिलती है EBIT to EBITDA growth देख लेतो 21.98% की EBIT to EBITDA growth भाद में ROCE देख लेतो 13.54% की ROCE है बाद में ROE देख लेतो 22.35% की ROE है अब हम इसके financial акogene के बारे में बात कर लेते हैं तो फेले हम इस कंपनी के quarter to quarter result के बारे में बात करेंगे तो आप net sales देख रहे है quarter to quarter result के बारे में तो 48.34% की अपसेट देखाई दे रहे हैं, जो एक अच्छी बात होती है, बाद में इसमें नेट प्रोफिट देख लेते हैं, तो नेट प्रोफिट भी 63.11% की इसमें अपसेट देखाई दे रहे हैं, जो भी एक अच्छी बात है, बाद में क्या है कि नेट प्रोफिट मार् में बात करते हैं अब हम आ चुके कोटली यह तु यह रिजल्ट के ऊपर तो यह तु यह रिजल्ट में आपको नेट सेस्स देखनों को मिल रहा है 8.97% की उच्छाल देखनों को इसमें जो भी एक अच्छी बात है बाद में नेट प्रोफिट देख रहे तो जिसमें 26.02% की अपसेट दिखाई दे रही जो भी एक अच्छी बात है बाद में ऑपरेटिंग प्रोफिट मार्जिन देख लेते हैं जिसमें 0.54% की अपसेट दिखाई दे रहे है जो भी एक अच्छी बात है मतलब हम फाइनेशनल देख रहे तो इसमें हमें सब में अच्छा पोइंट देख ले थे तो अभी तक हम बात कर रहे थे वो कंपनी थी बजाज फाइनास तो एक अच्छी कंपनी आपको भी पता होगा तो इसमें अभी क्या है कि आज एक बड़ी सी डाउंसेट देखने को मिल रहे तो देखते कहां तक ये डाउंसेट जा सकते हो और आपको कहां बा हिस एक जेट चार-घार थेंक या अरे मुंद चार-घार मानते तो अभी जो हो फिलड़ प्राइज वो ये-4 चार-जाज तो अगर इसके नीचे देख lemon तो हमारा पहला सपोर्ट को उनसा होगा, तो हमारा पहला सपोर्ट होगा, वो होगा एक moving average जो है hundred days की moving average, simple moving average है, तो hundred days की simple moving average होगी, जो आ रहे है, 3860 पे, मतलब 3860 पे ही मानते, तो 3860 पे अगर यह आपको कोई reversal जाने के बाद, proper upside जाने का कोई signal देता है, तब आप इसमें buying opportunity बना सकते हो, लेकिन अगर long term के लिए है, तो थोड़ा ओर नीचे का weight कीजिए, तो आपको वहाँ पे भी opportunity मिल सकते है, क्योंकि यह देखो, यह level आ रहा है, वो भी आगे एक बार support ले चुका है, तो मतलब यह level important में इसलिए ले रहा हूँ, वैसे भी तो में क्या है कि, यह hundred support लेने की देखता नहीं हो, लेकिन क्या है कि इसदर आगे एक support आ रहा है, मतलब आगे उसी level के आसपा से एक बार उपर जा चुका है, तो यह अपनी क्या है कि watch list में लगा के रखो, अगर यह क्या है कि 3860 के आसपा से कोई upside जाने का proper signal दे, तब आप अपनी इसमें support होगा, वो होगा, 3770 का level, अगर यह उस level के कोई upside जाने का signal देता है आपको, तब आप अपनी position वहाँ से बना सकते हो, तो इस level को watch कीजिए, अगर आपको कोई वहाँ opportunity मिलती है, तब आप अपनी इसमें position बना सकते हो, बाद में हम जो main important level की बात करे, वो क्या होगा, तो आ आगे आने वाले दिन में, यह rising support line पे आपको support लेता हुआ दीखे, तो यह important line होटे है, किसी भी बड़े stock में rising support line, तो उस पे आप watch करके रखे, अगर यह line पे आपको कोई opportunity मिलती है, rising support line पे है, तो यह इसकी कोई value नहीं होती, यह क्या है कि जेसे stock movement करता है, वेसे change होती जा अगर यह क्या है कि suddenly poll करता है, तो इदर आती है, अगर यह क्या है कि retrace करकर पोल करता है, तो इदर पी आए, यह दोनों साथ में भी आ जाए, तो देखना पड़ता है कि चार्ट में आपको क्या देखने को मिल रहा है, बाद में अगर यह इसको भी break करके नीचे चला गया तो हमारा second and most important support होगा वो होगा 200 days की moving average अभी मैं इसको क्यों ले रहा हूँ तो आप देख रहो तो इसने किया कि एक बार इधर support लिया था बाद में एक बार इधर भी support लिया एक बार इधर भी support लिया था बाद में कोई support नहीं लिया तो हो सकता है कि ये आपको 200 days की moving average पे भी support लेता हुआ दिखे तो ये अपने moving average क्या है कि एक बार 200s की इस stock में आप लगा के रखो क्योंकि मेरे को particular ऐसा लग रहा है कि बजाज finance के लिए 200 days की moving average important है क्योंकि आगे भी हमने देख चुक है इसलिए तो अपनी watch list में 200s की moving average लगा के रखो support resistance लगा के रखो अगर आपको उस पे कुछ प्रोप पर upside जाने का signal मिलता है तब आप अपने इसमें long term के लिए buying opportunity बना सकते हो और बाद में हम एक बार क्या है कि RSI and MSCD भी देख लेते हैं तो पेले हम MSCD देखते हैं तो MSCD में हाल फिलाल आपको एक negative crossover देखने को मिल चुका है आप इधर देखिए आपको एक negative crossover मिल चुका है इधर बाद में हम क्या है कि RSI की बात करें तो RSI का हाल फिलाल का जो लेवल है वो 39.23 है तो आपके RSI में भी क्या है कि एक suddenly फोल देखने को मिला है आज के ही भी तो आप अपना क्या है कि इस टोक को वोचलिस्ट में बना के रखो अगर आपको opportunity चाहे long term के लिए या क्या है कि swing या positional के लिए मेरे को लगता है कि इसमें आपको बहुत बढ़िया opportunity मिल सकती है लेकिन proper opportunity होनी चाहे proper आपको knowledge होना चाहे कहां मेरे को क्या मिले तब मेरे को buy करना है वो सब तो दोस्तों ये वीडियो आपको कहीं से भी अच्छी लगी हो तो प्लीज यारो like, comment and subscribe कर देना आप like, comment करोगे तभी तो में motivation मिलेगा और इसे वीडियो आगे ले कहेंगे तो please यारो like, comment and subscribe कर देना और हमके आएक इंडिकेटर पे एक सिरीज बना रहे बाद में उसमें strategy एड़ करेंगे और बाद में हम उसको अच्छा लगा, अच्छा response मिला तो हम उसमें price action भी एड़ करने वाले तो अगर आपको कुछ learning करें, कुछ जान है तो simple सा तरीका आप हमारे साथ जूड जाए चलिया मिलते अपने next वीडियो में तब तक के लिए टागड़ वाई जाए इन